फ्रेंड, आज हम बनाएँगे समोसा चाट जो इतनी खाने में अच्छी लगती है और बहुत लाजवाब लगता है फ्रेंड। तो समोसा चाट बनाने के लिए आपको हमने छोला पहले ही बना के रख लिया था तो हम उसकी रेसिपी आपको नहीं दिखा रहे हैं। और इस, ये समोसा चाट खाना है तो इसमें आपको क्या क्या चाहिए तो चलिए पहले हम समोसे बना के आपको दिखाते हैं। तो समोसा भी फ्रेंड गढ़ने में बहुत टाइम लगती है तो ये आलू का मसाला है, मैंने Maida भी पहले ही लगा के रखा है। तो मैं आपको ना आटा सान के दिखा रही हूँ क्योंकि वो सब की रेसिपी हम डाल चुके हैं अपने चैनल पे। और मैं, मेरे लिंक में जाकर देखिएगा तो मैंने समोसा का भी चैनल डाला है, वीडियो डाला है और आलू का मसाले का भी। तो देखिए हमने आपको सिंपल स्टाइल के बना रहे हैं क्योंकि अगर आपके पास ऐसा समोसा वाला ढांचा हो, ऐसा मिल जाता है फ्रेंड, और ये महँगी भी नहीं आती है, बाज़ार में आपको मार्केट में आराम से मिल जाती है। तो अगर आपको झटपट समोसा बनाना है तो इस तरह से आप बस एक लंबा सा बेल लें और इसे साइड में मसाला डालें। मसाला डालने के बाद आपको इसको ऐसे चिपका लेना है इस तरह से और आपके समोसे बन के एकदम रेडी हो जाएँगे। ना आपको फोल्ड करना है, ना आपको ठोंगा बनाना है। तो इसमें बहुत जल्दी फटाफट समोसे बन जाते हैं और आप घर में ही झटपट समोसा बना के चाट समोसा खा सकते हो। अगर हम बाज़ार में समोसे खाते हैं तो बहुत चालीस रुपये प्लेट आती है, बहुत महँगी मिलती है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड। तो आप अपने घर में ही healthy चीज़ बनाएँ और खाएँ, क्योंकि देखिए बाज़ार में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी तो लगती है, लेकिन वो पता नहीं चलता है कि कब की बनी हुई है। तो घर में आप ताज़ा बनाएँ और ख़ुद भी खाएँ, परिवार को खिलाएँ, क्योंकि आजकल बाहर में हम लोग जितने खाते हैं उतने ज़्यादा बीमार होते हैं। तो ये आप ध्यान रखें। तो ये देखिए मैंने कितनी झटपट ये समोसे बन जा रहे हैं। अगर आपको बीच में खुल जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पानी से इसको हल्का सा पानी लगाएँ, चिपका लें। तो चलिए हमारे सारे समोसे हमने बना कर रेडी कर चुक कर चुकी हूँ। तो चलिए अब हम फ्राई कर लेते हैं समोसे को। तो फ्रेंड अगर आप तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और अगर गैस का जो आँच है वो मीडियम रखें, नहीं तो आप ज़्यादा तेल ज़्यादा गर्म रहेगी तो समोसे अच्छे से अंदर तक क्रिस्पी नहीं होगी और पक अच्छे से पकेगी नहीं। तो अगर आपको क्रिस्पी समोसा बनाना है तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि ये जो गैस का आँच है वो धीमा रहे और समोसे जो है हमारा अच्छे से पके, समोसा लाजवाब बने फ्रेंड। इस तरह से आप घर में समोसा चाट बनाइए और एक बार बना के ज़रूर खाएं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। और एक बार बना के खाओगे बार बार खाने का मन करता है। इतनी अच्छी टेस्टी समोसा चाट घर में ही बनाएं। अगर मटर हो तो मटर के Chhole बना लें, Chhole में भी बहुत सिंपल छोला बनाएं और अपने घर में ही मटर समोसे चाट बनाएँ। तो देखिए मैंने दूसरा भी, दूसरा बार भी समोसा डाल दे रही हूँ, फ्राई कर लेती हूँ। उसके बाद मैं आपको चाट भी बना के दिखाऊँगी कि मैंने चाट कैसे बनाया और मैंने, मेरे घर में सब बहुत अच्छे से खाएँ। तो फ्रेंड, आप भी हेल्दी खाना खाइए, क्योंकि आजकल का जो है बाहर बहुत चीज़ में मिलावट, मिलावटी हो रहा है। तो इसलिए हम बोल रहे हैं फ्रेंड, आप लोग भी हेल्दी खाना खाएँ और अपना सेहत का ध्यान रखें। जितना हो सके हम लोग बाहर में चीज़ तो खा लेते हैं, लेकिन पता नहीं चलता है फिर हम लोग कब बीमार हो जाते हैं। तो इसलिए आप अपना सेहत का ख्याल रखें, खाइए बाहर, लेकिन फ्रेंड अगर अच्छा चीज़ हो तो खाएँ और नहीं तो आप घर में ही बनाएँ। और ये देखिए समोसा बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बस आपको आटे और बनाना है बस। लेकिन आप इतने समोसे में आपके पूरे फैमिली खा लेंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड तो वीडियो को लाइक शेयर बेल आइकन ज़रूर दबाइए कि आपको हर हर नई नई रेसिपी आपको मिलती रहे। तो देखिए मैंने समोसा डाल दिया है, मैंने Chhole भी डाल दिया, मैं प्याज भी डाल दी हूँ। अब इसमें हम डालेंगे दही डाल दिया। अब इसमें मैंने हरी चटनी डाल रही हूँ। अगर आपको इमली की चटनी पसंद हो तो इमली की चटनी भी डालें, लेकिन हमको मीठा पसंद नहीं है इसलिए हम मीठा नहीं डाल रहे। अगर फ्रेंड आपको मीठा पसंद है तो इमली की चटनी ज़रूर डालें, उससे आपको और लाजवाब ये चाट लगेगी। अब हम डालेंगे जीरा पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी उसमें मैंने नमक भी डाला है, सेंधा नमक। उसके ऊपर फिर से दही डालेंगे, चटनी डालेंगे। और ये देखिए हमारी समोसा चाट बन के एकदम रेडी हो चुकी है। तो चलिए फ्रेंड हम नया नया वीडियो लेके आते हैं और इतनी टेस्टी बनी है, एक बार बनाए खाओगे ना आप भूल जाओगे फ्रेंड बाहर कैसे होते हैं। आप घर में ही बाहर का चीज़ घर में ही इंजॉय करें और घर में बना के खाएं और healthy रहें, अपना सेहत का ख्याल रखें, खुद भी स्वस्थ रहें, अपने परिवार को बहुत स्वस्थ रखें। ठीक है फ्रेंड, बाय फ्रेंड।